Hello and welcome back to my YouTube channel Vishal Jihuli. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने फ़ोन से आप कैसे SSC CHSL tier 2 का admit card download कर सकते हैं। सबसे पहले आपको गूगल में टाइप करना होगा S S C dot N I C dot in. जैसे ही आप यहाँ पे टाइप करेंगे S S C dot N I C dot in और यहाँ पे इंटर करेंगे तो आपके सामने ssc का जो ऑफिशियल website है वो खुल के आ जाएगा। आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे जो तीन डॉट का जो ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे the commission जो लिखा हुआ है इस पे आपको क्लिक करना है। The commission पे यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ और ज़्यादा ऑप्शन खुल के आ जाएंगी। यहाँ पे आपको राइट, यहाँ पे देखिए रीजनल नेटवर्क जो है यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे रीजनल नेटवर्क पर क्लिक करेंगे तो देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। आपको सबसे पहले देखना है कि आपका कौन सा रीजन है। यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे उत्तर प्रदेश एंड बिहार वाले रीजन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे इसके सामने आप देखेंगे लास्ट में, यहाँ पे देखिए लास्ट में आपको एकदम लास्ट में इसकी website लिखी हुई मिलेगी। यहाँ पे देखिए यहाँ पे इसकी website है, इसके website पे हमें क्लिक करना है। जैसे ही आप website पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो रीजनल आपका रीजनल website होगा वो खुल के आ जाएगा। अब देखिए जो रीजनल website खुल के आया तो मैं यहाँ पे जूम करके एक बार आपको दिखा देना चाहूँगा कि यहाँ पे जो रीजनल website है यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा हुआ है download admit card for SSC CHSL। देखिए अभी यही admit card सबसे ऊपर खुल के आ रहा है। यहाँ पे हम लोग इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपसे यहाँ पे कुछ चीज़ पूछा जाएगा, यहाँ पे क्लिक here, यहाँ पे आप क्लिक here पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक here पर क्लिक करेंगे तो देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे जो नीचे लिखा हुआ है प्रोसीड नाउ, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे प्रोसीड नाउ पे क्लिक करेंगे तो आप क्या देखेंगे कि आपके सामने यहाँ पे कुछ ऑप्शन, कुछ चीज़ मांगी जा रही है आपसे, कुछ जो डॉक्यूमेंटेशन है वो आपसे मांगी जा रही है। आपको अगर रजिस्ट्रेशन आईडी याद है, डेट ऑफ बर्थ याद है, और तो आप यहाँ पे डायरेक्टली रजिस्ट्रेशन आईडी और डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, उसके बाद कैप्चा डालेंगे और यहाँ पे आपका रिजल्ट शो, यहाँ पे जब आप सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका रिजल्ट शो करने लगेगा। अगर आपको ये सब कुछ याद नहीं है, आपको रोल नंबर याद है तो आप रोल नंबर से भी सर्च कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे अपना नाम, अपने यहाँ पे अपना नाम, यहाँ पे अपने फादर का नाम और डेट ऑफ बर्थ और कैप्चा डाल के यहाँ पे मैं सर्च करने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप देखिएगा, मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसको जूम आउट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं अपना नाम, अपने फादर का नाम और उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ वगैरह डाल के यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ।
फिलहाल आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने यहाँ पे अपना नाम डाला है, यहाँ पे अपने फादर का नाम, यहाँ पे उसके बाद डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे इसको जोड़ के यहाँ पे लिख दिया है। अब मैं यहाँ पे जैसे ही सर्च पे क्लिक करूँगा तो सर्च पे क्लिक करते ही मेरा admit card मेरे सामने आ जाएगा। देखिए यहाँ पे प्रोसेसिंग लिख रहा है और अब देखिए यहाँ पे admit card आपका सामने खुल के आ जाएगा। हालांकि ये admit card अभी प्रोविजनल है। प्रोविजनल कहने का मतलब ये admit card अभी अच्छे से नहीं आया, सिर्फ इसमें आपको क्या-क्या चीज़ बताया गया है तो मैं यहाँ पे आपको जूम करके दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपका नाम, आपके फादर का नाम, एड्रेस आपका होगा। उसके बाद आपका यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है, रोल नंबर क्या है, एग्जाम डेट आपको कब एग्जाम देना है, उसके बाद आपका कौन सा शिफ्ट है, आपका टाइमिंग क्या रहेगा और आपको कौन सा सिटी में एग्ज़ाम देने जाना है। तो सिटी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि हो सकता है आपकी आपके घर से बहुत ज़्यादा दूर हो तो आपको टिकट बनवाना पड़े, रेल का टिकट या फिर बस का टिकट, तो ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है। उसके बाद यही आपका admit card है और ये कब तक आएगा आएगा तो यहाँ पे स्पष्ट बात लिखा हुआ है, यहाँ पे स्पष्ट लिखा हुआ है कि 5 जनवरी को ये आपको आ जाएगा admit card. आपका जो ओरिजिनल admit card होगा 5 जनवरी को आ जाएगा। ये सिर्फ और सिर्फ प्रोविजनल है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, बस ये आपको एग्जाम सिटी दे दिया गया है। तो चलिए अभी के लिए इतना ही। Thanks for watching. अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।